गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा टॉपिक है मैकेनिज्म ऑफ organic reactions या फिर अपन यूँ कह सकते हैं कि जो भी कार्बनिक रिएक्शन अभिक्रिया है, उनकी मैकेनिज्म क्या होती है, उसको किस प्रकार से शो करते हैं। तो organic reaction मैकेनिज्म में क्या होता है कि ये डिटेल्ड और step wise description of pathway by which reactant convert into product is called reaction mechanism. यानी कि रिएक्टेंट जो है जिस पाथवे के द्वारा या स्टेप वाइज डिस्क्रिप्शन के द्वारा प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट होता है, उसको अपन क्या कहते हैं, रिएक्शन मैकेनिज्म कहते हैं। तो किसी भी organic reaction में क्या होता है कि सामान्यतः कोऑर्डिनेशन बॉन्ड टूटते हैं और न्यू बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। लेकिन इसमें क्या होता है, जो सहसंयोजक बंध होता है उसका अर्थ क्या होता है कि एक इलेक्ट्रॉन पेयर या इलेक्ट्रॉन युग्म और कार्बनिक रिएक्शन में क्या होता है कि प्राय इलेक्ट्रॉनों का रीडिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो प्रारंभिक अणुओं को, जिनको अभिकारक या क्रियाकारक अणु या सबस्ट्रेट कहते हैं, जब नए बना बने अणुओं को अपन क्या कहते हैं, क्रियाफल और उत्पाद। तो कार्बनिक रिएक्शन मैकेनिज्म में क्या होता है कि उन वास्तविक पदों के द्वारा या विस्तारपूर्ण अध्ययन की प्रक्रिया है जिसके द्वारा अभिक्रिया संपन्न होती है, या फिर अपन यूँ कह सकते हैं कि रिएक्टेंट जिस पाथवे के द्वारा प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट होते हैं उसको अपन क्या कहते हैं, organic reaction मैकेनिज्म कहते हैं। रिएक्शन मैकेनिज्म की जो डेफिनेशन है कि a sequential account of each step describing detail of the electron movement, energetic during bond cleavage and bond formation and the rate of transformation of reactant into product is referred to as reaction mechanism. यानी कि कोई रिएक्टेंट जो है जिस पाथवे के द्वारा प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट होता है उसको अपन उसकी रिएक्शन मैकेनिज्म कहते हैं। तो रिएक्शन मैकेनिज्म में अपन सर्वप्रथम स्टडी करते हैं कि कर्व्ड एरोनेशन, यानी कि कार्बनिक अभिक्रियाओं में क्या होता है, सामान्यतः बॉन्ड का क्लीवेज होता है या विदलन होता है और नए बॉन्ड्स का फॉर्मेशन होता है। तो स्टेप्स ऑफ रिएक्शन मैकेनिज्म की जो रिएक्शन मैकेनिज्म की जो स्टेप्स है उनमें है कि cleavage of the bond, electronic displacement, types of intermediates, types of mechanism. First अपन लेते हैं कि क्लीवेज ऑफ बॉन्ड। उससे पहले अपन देखते हैं कि बॉन्ड का क्लीवेज होता है तो उसमें कर्व्ड एरोनेशन किस प्रकार से दर्शाया जाता है। तो कर्व्ड एरो जो इंडिकेट करता है वह बॉन्ड के ब्रेकिंग और फॉर्मिंग ऑफ the bond को, यानी कि बॉन्ड के टूटने और बनने को दर्शाता है।
अब ये एरो जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक तो होते हैं हाफ हेड और दूसरा होता है फुल हेड या कंप्लीट हेड। तो हाफ हेड जो एरो होता है वह करता है होमोलाइटिक क्लीवेज को। किसको दर्शाता है? होमोलाइटिक क्लीवेज को, जिसको अपन क्या कहते हैं? होमोजेनिक स्टेप। और इसको क्या कहते हैं? इस एरो को अपन फिश हुक एरो भी कहा जाता है। और इसके द्वारा जो बनते हैं उसको अपन रेडिकल प्रोसेस कहते हैं। नेक्स्ट एरो जो है वह कंप्लीट हेड होता है, जो इंडिकेट करता है हिट्रोलाइटिक और हिट्रोजेनिक स्टेप्स को, और वह कहलाता है पोलर प्रोसेस। तो कर्व्ड एरोनेशन जो है वो क्या होता है? दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है जिसके अंदर हाफ हेडेड एरो और दूसरा होता है फुल हेडेड एरो। तो हाफ हेडेड एरो को अपन क्या कहते हैं? फिश हुक एरो भी कहा जाता है, जिसके द्वारा क्या होता है कि होमोलाइटिक क्लीवेज होता है या होमोजेनिक क्लीवेज होता है, जिससे फ्री रेडिकल्स का फॉर्मेशन होता है। और नेक्स्ट जो होता है फुल हेड एरो, जिससे क्या होता है कि हिट्रोलाइटिक क्लीवेज या फिर हिट्रोजेनिक स्टेप होता है, जिसके द्वारा पोलर प्रोसेस यानी कि कैटाइंस और एनाइंस का निर्माण होता है। जैसे अपन ने लिया कि कोवलेंट बॉन्ड क्या होता है, दो एटम्स के बीच में होता है, जिसको अपन किसके द्वारा दर्शाते हैं, डैश के द्वारा दर्शाता है। और ये डैश जो है वह क्या होता है, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रखता है। तो इसमें क्या होता है कि ये डैश यानी कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड भी हो सकता है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड भी हो सकता है और कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड भी हो सकता है। जब इन एरो को अपन दर्शाते हैं तो उसमें क्या होता है, दो प्रकार से इसका मोमेंट हो सकता है, यानी इलेक्ट्रॉन पेयर्स का जो मोमेंट होगा वह दो प्रकार से हो सकता है। एक तो movement of pair of electron is shown by curved arrow और डबल हेडेड एरो, या फिर अपन यूँ कह सकते हैं कंप्लीट हेडेड एरो के द्वारा, जिसको अपन कर्व्ड एरो भी बोलते हैं और डबल हेडेड एरो भी कहते हैं। अब इस एरो के अंदर जो इसका हेड पार्ट होता है वह तो क्या दर्शाता है, डेस्टिनेशन या फिर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर की तरह कार्य करता है। और जो इसका टेल पार्ट होता है वह क्या होता है, सोर्स होता है जो इलेक्ट्रॉन डोनर का कार्य करता है। तो कहने का मतलब है जो डबल हेडेड एरो होता है उसका जो हेड पार्ट होता है वह तो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर का कार्य करता है और जो टेल पार्ट जो होता है वह क्या करता है, इलेक्ट्रॉन डोनर का कार्य करता है। जैसे अपन ने ए और बी लिया, अब इन दोनों के बीच में एक कोवेलेंट बॉन्ड है, इस बॉन्ड के जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है वह अगर बी की तरफ जा रहे हैं तो बी पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज, और ए पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। अगर इस इलेक्ट्रॉन का या डबल हेडेड एरो ए की तरफ हो रहा है तो ए पे नेगेटिव और बी पे पॉजिटिव। तो ये तो था अपना first movement of pair of electrons का। सेकंड जो है movement of single electrons is shown by half headed arrow, या फिर जिसको अपन क्या कहते हैं, फिश हुक एरो भी कहा जाता है।
इसमें क्या होता है कि जो कोवेलेंट बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन होते हैं या पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, उस पेयर के एक इलेक्ट्रॉन एक एटम की तरफ और दूसरा दूसरे की तरफ, तो इसको अपन हाफ हेडेड एरो के द्वारा दर्शाते हैं और इसके द्वारा फ्री रेडिकल प्रोसेस होती है। तो अपन ने देखा कि जो एरो का यानी कर्व्ड एरोनेशन है वो दो प्रकार से होता है, एक तो डबल हेडेड एरो और एक होता है हाफ हेडेड एरो। नेक्स्ट अपन लेते हैं कि types of steps in reaction mechanism, यानी रिएक्शन मैकेनिज्म के अंदर क्या होता है, नए बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है और पुराने बॉन्ड का क्लीवेज या ब्रेकेज होता है। तो इसमें क्या होता है कि बॉन्ड फॉर्मेशन और ब्रेकेज जो है वह सिमेट्रिकल और अनसिमेट्रिकल दो प्रकार से हो सकते हैं। अगर सिमेट्रिकल बॉन्ड फॉर्मेशन या क्लीवेज जो हो रहा है तो उसको अपन कहते हैं होमोलाइटिक क्लीवेज, और अनसिमेट्रिकल हो रहा है तो उसको अपन क्या कहते हैं, हिट्रोलाइटिक क्लीवेज कहते हैं। तो फर्स्ट जैसे अपन ने लिया बॉन्ड ब्रेकिंग, इसमें अपने को पता है कि दोनों में जो इलेक्ट्रॉन पेयर है उनके इलेक्ट्रॉन दोनों के पास एक एक डिस्प्लेसमेंट हो रहा है इनका या विस्थापन हो रहा है। तो इसमें क्या होता है कि फ्री रेडिकल का निर्माण हो रहा है, यानी दोनों के पास एक एक इलेक्ट्रॉन है, तो इसको अपन कहते हैं सिमेट्रिकल बॉन्ड ब्रेकिंग, और इससे क्या बनते हैं, रेडिकल का निर्माण होता है। इसमें क्या होता है कि one bonding electron stay with each product, यानी कि प्रत्येक के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन उपस्थित रहता है। नेक्स्ट है जैसे ए बी, अगर बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन किसी एक एटम की ओर विस्थापित हो रहे हैं तो एक पे नेगेटिव और दूसरे पे पॉजिटिव, इसको अपन कहते हैं अनसिमेट्रिकल बॉन्ड ब्रेकिंग, जिससे पोलर प्रोडक्ट का निर्माण होता है, यानी कि टू बॉन्डिंग जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वह किसी एक प्रोडक्ट के साथ स्टे करते हैं। नेक्स्ट है बॉन्ड मेकिंग। बॉन्ड मेकिंग में भी क्या होता है कि अगर दोनों एटम एक एक इलेक्ट्रॉन देते हैं तो उसको अपन कहते हैं सिमेट्रिकल बॉन्ड मेकिंग, और अगर दोनों इलेक्ट्रॉन एक ही एटम के द्वारा दिए जाए तो उसको कहते हैं अनसिमेट्रिकल बॉन्ड मेकिंग। तो रिएक्शन मैकेनिज्म की जो स्टेप है तो उसमें क्या होता है, बॉन्ड फॉर्मेशन या फिर बॉन्ड ब्रेकिंग। तो फर्स्ट ये जो बॉन्ड फॉर्मेशन और ब्रेकिंग जो होते हैं दो प्रकार से होते हैं, एक तो होमोलाइटिक बॉन्ड क्लीवेज और दूसरा होता है हिट्रोलाइटिक बॉन्ड क्लीवेज। तो फर्स्ट अपन लेते हैं कि heterolytic bond cleavage. Heterolytic bond cleavage में क्या होता है कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स का जो होता है वह अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, यानी कि दोनों जो बॉन्ड पेयर के जो दोनों इलेक्ट्रॉन है किसी एक एटम की तरफ स्टे करते हैं, एक एटम की तरफ विस्थापित होते हैं, जिससे क्या होता है, जिसकी तरफ इलेक्ट्रॉन्स जाते हैं उस पर आ जाता है नेगेटिव चार्ज, और जिससे इलेक्ट्रॉनों का विस्थापन हो रहा है उस पर क्या आ जाता है, पॉजिटिव चार्ज।
तो हिट्रोलाइटिक क्लीवेज क्या होता है कि फ्री आयंस देता है। नेक्स्ट है कि हिट्रोलाइटिक क्लीवेज के लिए क्या होना चाहिए, एक तो पोलर सॉल्वेंट होना चाहिए और लो टेम्परेचर होना चाहिए। अगर लो टेम्परेचर है और पोलर सॉल्वेंट है तो जो बॉन्ड का क्लीवेज होगा वह कैसा होता है, हिट्रोलाइटिक क्लीवेज होता है, यानी कि विषमांश विखंडन होता है। तो इसमें क्या होता है कि विषमांश विखंडन होने से दोनों जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वह एक ही परमाणु के पास रह जाते हैं और जिसके पास इलेक्ट्रॉन जो त्यागता है उस पर इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती है तो उस पर आ जाता है पॉजिटिव, और जो दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है उस पर क्या आ जाता है, नेगेटिव। तो इसमें क्या होता है, आयंस का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट है जैसे bond electron pair remains with one of the fragment. तो इसमें क्या होता है, जैसे अपन ने ले लिया C S three B R है, तो C S three B R या फिर अपन कहते हैं ब्रोमोमेथेन। ब्रोमोमेथेन में जब अपन हिट्रोलाइटिक क्लीवेज करवाएंगे तो इसमें क्या आ जाएगा, सी एस थ्री पर क्या आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, और ब्रोमीन पर क्या आ जाता है नेगेटिव चार्ज, यानी इलेक्ट्रॉन किसकी तरफ विस्थापित हो रहे हैं, ब्रोमाइड आयन की तरफ विस्थापित हो रहे हैं। और इस प्रकार अपन क्या कर सकते हैं कि जो हिट्रोलाइटिक क्लीवेज में जो आयंस बनते हैं उनकी स्टेबिलिटी भी ज्ञात कर सकते हैं अपन, यानी कार्बोकेटाइन और कार्बोएनाइन। तो कार्बोकेटाइन में जब अपन देखते हैं तो उसमें क्या होता है, three degree carbocation is more stable than two degree and then one degree और मेथाइल या मेथिल कार्बोकेटाइन। तो इसमें क्या होता है कि आयनिक या फिर हिट्रोपोलर या जस्ट पोलर रिएक्शन कहलाती है, यानी कि organic reaction जिसके अंदर अगर हिट्रोलाइटिक बॉन्ड क्लीवेज होता है उस रिएक्शंस को अपन क्या कहते हैं, आयनिक रिएक्शन या फिर हिट्रोपोलर या फिर जस्ट पोलर रिएक्शन भी कहते हैं। नेक्स्ट टाइप जो है homolytic bond cleavage. Homolytic bond cleavage के लिए क्या होना चाहिए कि नॉन पोलर सॉल्वेंट होना चाहिए। नॉन पोलर सॉल्वेंट बोले तो कि उसका जो द्विध्रुव आघूर्ण होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, जीरो। हाई टेम्परेचर होना चाहिए या इसके अलावा किसी रेडिकल इनिशिएटर की उपस्थिति होना चाहिए, जैसे बेंजोइल पेरोक्साइड हो गया, हाइड्रोजन पेरोक्साइड हो गया। तो होमोलाइटिक क्लीवेज के लिए जो कंडीशंस होती है, non polar solvent, high temperature और किसी रेडिकल इनिशिएटर की उपस्थिति जरूरी है। इनकी उपस्थिति में क्या होता है, किसी भी बॉन्ड का क्या होता है, होमोलाइटिक क्लीवेज होता है, या फिर अपन इसमें कह सकते हैं कि बॉन्ड का क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं बॉन्ड के, उन इलेक्ट्रॉन्स का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होता है और इससे रेडिकल का फॉर्मेशन होता है। और होमोलाइटिक क्लीवेज में जो फ्री रेडिकल बनते हैं वो क्या दर्शाते हैं, पैरामैग्नेटिक नेचर शो करते हैं, या फिर अपन यूँ कह सकते हैं कि अनुचुंबकत्व का गुण पाया जाता है।
नेक्स्ट है कि <clears throat> इसके द्वारा अनुचुंबकत्व गुण दर्शाता है। जैसे अपन ने एग्जाम्पल ले लिया आर एक्स है तो आर एक्स या एल्किल हेलाइड है। जब एल्किल हेलाइड का अपन हीट और लाइट की प्रेजेंस में अगर अपन इसका होमोलाइटिक क्लीवेज करवाते हैं तो इससे फ्री रेडिकल यानी हेलाइड हेलोजन फ्री रेडिकल और एल्किल फ्री रेडिकल का निर्माण होता है। और इसी प्रकार इन एल्किल फ्री रेडिकल से अपन इनकी स्टेबिलिटी भी ज्ञात कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि जो जो organic reaction जो कि होमोलाइटिक फिजन के द्वारा प्रोसीड होती है, उसको अपन फ्री रेडिकल या होमोपोलर या नॉन पोलर रिएक्शन कहते हैं। जैसा कि अपन ने देखा था कि अगर हिट्रोलाइटिक के द्वारा होती है तो उसको आयनिक हिट्रोपोलर रिएक्शंस कहते हैं। और इनको अपन अगर होमोलाइटिक फिशन के द्वारा कोई रिएक्शन होती है तो उसको अपन फ्री रेडिकल, होमोपोलर और नॉन पोलर रिएक्शन कहते हैं। नेक्स्ट है रिएजेंट्स के प्रकार, यानी अभिकर्मकों के प्रकार। तो कार्बनिक अभिक्रियाओं में क्या होता है कि मेनली जो अभिकर्मक होते हैं वह तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट अपन ले लेते हैं कि इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट। इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट वे रिएजेंट जिनके अंदर क्या होती है, इलेक्ट्रॉन्स की क्या होती है, कमी होती है, या फिर जो इलेक्ट्रॉन्स स्नेही होते हैं उनको अपन क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोफाइल कहते हैं। तो ये क्या होते हैं, अणु में इलेक्ट्रॉन धनी केंद्र पर आक्रमण करते हैं, यानी कि इलेक्ट्रोफाइलिक रिएजेंट जो होते हैं या इलेक्ट्रोफाइल्स जो होते हैं वह उस रीजन पर अटैक करते हैं जहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो, हाई हो, यानी कि इसको अपन यूँ कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन लविंग रिएजेंट कहलाते हैं। नेक्स्ट है कि जितने भी पॉजिटिवली चार्ज स्पीसीज होती है या इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज होती है वो सारी की सारी क्या होती है, इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट कहलाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे H plus, C S three plus, N O two plus, C L plus, B R plus, A G plus, तो ये सारे के सारे क्या कहलाते हैं, धनावेशित इलेक्ट्रोफाइल कहलाते हैं। या फिर अपन यूँ उनको कह सकते हैं कि ये धनावेशित भी हो सकते हैं और उदासीन भी हो सकते हैं, जैसे लुईस अम्ल भी होते हैं। तो इसी प्रकार जैसे अपन इनको अपन क्या कहते हैं कि उदासीन इलेक्ट्रोफाइल देखें अपन तो क्या हो जाएगा, बी एफ थ्री है, A L C L three है, तो ये उदासीन इलेक्ट्रोफाइल कहलाते हैं। नेक्स्ट टाइप है अपना न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट्स या नाभिक स्नेही रिएजेंट। जैसा कि नाम से स्पष्ट है इसमें कि ये वे अभिकर्मक जो कि इलेक्ट्रॉन जिन पर डेंसिटी हो ज़्यादा हो, या फिर इलेक्ट्रॉन डोनर का कार्य करते हो, या फिर न्यूक्लियस से न्यूक्लियस लविंग हो, उनको अपन क्या कहते हैं, न्यूक्लियोफाइल कहते हैं। और इन ये वहाँ अटैक करते हैं जहाँ पर किसी एटम पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो, कम होती हो, या इलेक्ट्रॉन घनत्व जो है कम होता है, वहाँ पर न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है। और जनरली जो नेगेटिवली चार्ज स्पीसीज है या इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है, वो सारी की सारी न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट के रूप में कार्य करती है और ये लुईस बेसिस के तरह कहलाते हैं, या फिर अपन यूँ कह सकते हैं all nucleophiles are in general Lewis bases या सामान्य लुईस बेस की तरह बिहेव करते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे hydroxide, O C S three, cyanide, iodide, bromide, chloride, तो ये सारे के सारे क्या कहलाते हैं, न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट कहलाते हैं। और लास्ट अपना जो है मुक्त मूलक, यानी कि वे अभिकर्मक जो सहसंयोजक बंध बनाने हेतु अपने मुक्त मूलक या मुक्त इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं, उनको अपन क्या कहते हैं, मुक्त मूलक कहते हैं। और मुक्त मूलक उदासीन स्पीसीज होती है, इन पर क्या होता है, एक फ्री रेडिकल उपस्थित रहता है, जैसे हाइड्रोजन, क्लोरीन, ब्रोमीन, तो ये सारे क्या कहलाते हैं, मुक्त मूलक रिएजेंट कहलाते हैं।